नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो गमले की पुरानी मिट्टी होगी जिसमें हमने पूरे साल फ़सल ले ली है या पौधा लगा लिया है और नेक्स्ट सीज़न हम पौधे लगाने की तैयारी कर रहे हैं तो उस मिट्टी को उससे पहले हमें रिचार्ज करना होता है, बूस्ट करना होता है। तो कैसे हमें बूस्ट करना है, क्या-क्या उसमें हमें मिलाना है, किस मात्रा में मिलाना है, कैसे मिलाना है, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि पौधे को, मिट्टी को कैसे बूस्ट करें ताकि हम नई फसल जो लगाएँ वो उसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ करे, उसको सभी न्यूट्रिएंट्स जो आवश्यक न्यूट्रिएंट्स होते हैं पौधों की ग्रोथ के लिए वो सब उसमें मिले। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर चैनल पे आप नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहे। तो आइए दो, दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जो गमले की पुरानी मिट्टी है हमारी, उसे हमने अपने छत पे इस प्रकार देखिए बिखेर दिया है। तो वो ऐसी जगह पे डालना है जहाँ फुल डे सनलाइट आती हो, पूरे दिन की धूप आए और मिट्टी में जो नमी हो या जो बीमारी हो, इनको पतली लेयर बना के डालनी है ताकि जो ऊपर और नीचे पूरी मिट्टी पे धूप पड़ सके और पूरी मिट्टी धूप से स्टेरलाइज हो सके। इसमें जो फंगस हो या फिर पुरानी रूट में कोई बीमारी हो या नीमोटाइड की समस्या है, वो सारी ख़त्म हो जाए और हमारी मिट्टी पूरी तरह से फ्रेश हो जाए। फिर इसमें हम जो कंपोस्ट है उन्हें मिला के मिट्टी को बेहतर बनाएंगे। तो दोस्तों, पूरे दो दिन मिट्टी को धूप में सिखा सुखा लेने के बाद मिट्टी पूरी तरह से स्टेरलाइज हो जाती है। जितने भी इसमें जो फंगस होते हैं या फिर जो बीमारियां होती हैं, जो नीमेटोड की समस्या होती है, वो सब धूप से स्टेरलाइज होके ख़त्म हो जाती हैं। अब ये हमारी मिट्टी यूज करने के लायक रेडी हो चुकी है। तो फ्रेश इसको और ज़्यादा फ्रेश कैसे बनाएं, तो इसके लिए हमें कुछ चीज़ें चाहिए जो हमें इसमें मिलाना है, ऐड करनी है, जिससे इस मिट्टी की न्यूट्रिशन वैल्यू और अच्छी हो जाए। तो उनमें हमें क्या-क्या मिलाना है, पहली चीज़ तो जो हमने कंपोस्टिंग करी होती है, तो जो हमने पौधे लगाए हैं वो कंपोस्टिंग को वो पौधे ग्रहण कर लेते हैं, तो मिट्टी में न्यूट्रिशंस कम हो जाते हैं, कंपोस्ट कम हो जाती है मात्रा। और कुछ जो कंपोस्ट होती है वो ड्रेन आउट पानी के रास्ते बह के निकल जाते हैं न्यूट्रिएंट्स, ट्रेस एलिमेंट्स। तो उसके लिए हमें इसमें मिट्टी को रिचार्ज करना बहुत ही आवश्यक है। तो जो पहली चीज़ मैं आपको बताऊं वो मिट्टी को बारीक बनाना। जैसे इस तरह से हमने मिट्टी सुखा ली है, तो ये देखिए जो बड़े-बड़े पार्टिकल्स हैं मिट्टी में, इन्हें हमें फोड़ लेना है। कुछ तो बहुत ही ईजिली फूट जाते हैं, पर कुछ हार्ड होते हैं, तो इनको अगर डायरेक्ट नहीं फूट रहे हैं तो इनको हल्का पानी से आप भिगा लीजिए, पानी का एक बार फव्वारा मार दीजिए, उसके बाद फिर इन्हें फोड़ेंगे तो बहुत ही ईजिली फूट जाएंगे। तो इनको सबको हमें कर लेना, मिट्टी को मतलब बारीक कर लेना है। अब दूसरी चीज़ पे आते हैं हम कि इसमें जो मिट्टी की, पौधों की ओवरऑल ग्रोथ के लिए सबसे बेस्ट होता है एनपीके, तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, तो सभी को हमने मिलाना है। तो हमने देखिए इस मैं एक से दो गमले की मिट्टी तैयार कर रहा हूँ, तो इसमें मैंने ये करीब तीन किलो गोबर की खाद मिला देनी है। इससे हमारे पौधे को, इसमें भी एनपीके मौजूद होता है पर इसमें नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा होती है।
तो हमने इस पूरी मिट्टी में इस गोबर की खाद को आप वर्मी कंपोस्ट भी मिला सकते हैं, किचन वेस्ट से बनाया हुआ कंपोस्ट भी आप यूज कर सकते हैं, या फिर जो लीफ मोल्ड कंपोस्ट होता है आप उन्हें भी इसकी जगह यूज कर सकते हैं। तो कोई भी एक आप यूज कर सकते हैं, सभी को नहीं यूज करना है। इसके बाद दोस्तों हम यूज करेंगे बोन मील। करीब दो गमले के लिए हमें इस, चूँकि मिट्टी तैयार कर रहे हैं अभी हम, तो आधा किलो के आसपास हम इसमें बोन मील यूज कर लेंगे। तो बोन मील यूज कर लेंगे दोस्तों। इसमें आपको ये चूँकि हड्डियों के चूरे से बना होता है तो इसमें पोटेशियम काफ़ी अच्छी मात्रा में मिलेगी और साथ में कैल्शियम भी मिल जाती है, फास्फोरस की भी काफ़ी अच्छी मात्रा होती है। तो आप बोन मील यूज कीजिए। और फिर इसके बाद हम दोस्तों यूज करेंगे इसमें सरसों खली। सरसों खली अगर आपके पास पाउडर फॉर्म में है तो वो ज़्यादा बेहतर है। मेरे पास फ़िलहाल पाउडर फॉर्म में नहीं है तो कुछ छोटे छोटे टुकड़े हैं इनको और मैं बारीक कर लूँगा जितना हो सके, और फिर हम इन्हें मिला लेंगे। ये मिट्टी के अंदर मिल के फिर ये जो है जो टूट जाएंगे, विखंडित हो जाएंगे और छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित हो जाएंगे। तो काफ़ी वैसे भी छोटे ही हैं, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े टुकड़े नहीं हैं। मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए नीचे, तो करीब दो से तीन मुट्ठी या आप कह लें करीब 300 ग्राम के आसपास हम इसमें सरसों खली मिलाएंगे। ये भी, इसमें भी नाइट्रोजन की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है। पौधों की ओवरऑल ग्रोथ के लिए सरसों खली बहुत ही अच्छी होती है। अब दोस्तों चूँकि मिट्टी पुरानी है तो इसमें हम मिलाएंगे करीब एक से दो मुट्ठी राख। राख का काम होगा कि इसमें जो बैक्टीरिया होंगे, जो पौधों के लिए हानिकारक अगर कुछ बचे रहे होंगे तो उनको ख़त्म करेगी, मिट्टी को एंटी फंगल प्रॉपर्टी प्रदान करेगी। और कुछ न्यूट्रिशंस जो होती हैं इसमें, जो वुड ऐश है, तो वो भी मिट्टी को मिलती मिलेगी इससे। और फिर दोस्तों इसमें हम एक और चीज़ जो मिला रहे हैं वो है नीम खली। नीम खली के बारे में अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो आप सभी जानते होंगे, एक से डेढ़ मुट्ठी हम इस मिट्टी में नीम खली भी मिलाएंगे। नीम खली से जो माइट्स अटैक होते हैं मिट्टी में वो कम होती है, ज़्यादा मात्रा में नहीं हो पाती है, क्योंकि काफ़ी कड़वा होता है और चींटियाँ जो है इस मिट्टी को, इस मिट्टी में रहना पसंद नहीं करती हैं नीम खली की वजह से। तो और नीम खली एक अच्छा ऑर्गेनिक कंपोस्ट भी कह सकते हैं, जिसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में ट्रेस एलिमेंट्स मिलते हैं। इसके बाद दोस्तों हम मिलाएंगे इसमें Humic acid. ये मिलाना बहुत ही आवश्यक है। Humic acid जो है रूट्स को ग्रो होने में बहुत मदद करता है। तो ये आप देख सकते हैं, मैं करीब एक मुट्ठी के आसपास इस पूरी मिट्टी में Humic acid मिलाऊंगा, जो कि जो हम पौधे लगाएंगे तो उन पौधों को जो उनकी रूट सिस्टम बनेगी उसको मजबूत करने में Humic acid का बहुत बड़ा योगदान होता है।
तो Humic acid को घर पे भी कैसे बनाएँ, इसका पुराना वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है। गोबर कंडे से Humic acid kaise banaye, लिक्विड कंपोस्ट, आप उसे भी जाके चैनल पे देख सकते हैं, बहुत ही लाभकारी होगा आपके जो पौधे प्लांट में, ग्रो बैग में लगे हों उनके लिए। तो Humic acid हम इसीलिए मिलाएँगे क्योंकि जो इसमें नए पौधे हम लगाएँगे उनकी ग्रोथ और अच्छी इस Humic acid की वजह से होगी। फिर दोस्तों इसके बाद हम इसमें मिलाएँगे रॉक फॉस्फेट। रॉक फॉस्फेट भी पौधों में जो फास्फोरस हो या कैल्शियम कह लीजिए, उनकी कमी को दूर करेगा। तो करीब हम इसमें दो मुट्ठी रॉक फॉस्फेट मिला लेंगे, बहुत ज़्यादा मात्रा में भी नहीं मिलाना है। तो ये देखिए, ये हमने मिला लिया है। तो इस प्रकार दोस्तों ये हमारी आ, सभी चीज़ें मिट्टी में हमने मिला लिया है, डाल दिया है। अब इसे हमें अच्छे से मिलाना है। तो आइए मिला लेते हैं, फिर उसके बाद इसको गमले में भरना है, कैसे भरना है वो देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारी पूरी मिट्टी रेडी हो गई है यूज करने के लिए। कोई भी प्लांट, वेजिटेबल प्लांट हो या फ्रूट प्लांट, फ्लावर प्लांट, जो भी आप इसमें लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। या फिर आप अभी अगर नहीं लगाना चाहते हैं करंट में तो आप इस मिट्टी को स्टोर करके भी रख सकते हैं। चूँकि रेनी सीजन स्टार्ट हो गया, अब बारिश होती ही रहेगी तो आप फिर मिट्टी तैयार नहीं कर पाएंगे, रेडी नहीं कर पाएंगे। तो इस प्रकार दोस्तों मिट्टी तैयार करके आप बोरों में भर के इन्हें स्टोर कर सकते हैं। फिर जब आपको पौधे लगाने हैं तो इसे गमलों में भरिए और इसमें पौधे डायरेक्ट लगा लीजिए। तो इसमें मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूं दोस्तों कि क्या-क्या हमने मिलाया है, कैसे तैयार की है मिट्टी। तो जो हमारी नॉर्मल गार्डन सॉइल है जिसमें हमने पौधे लगा रखे थे, उस मिट्टी को हमने करीब दो दिन धूप में सुखा लेना है काफ़ी अच्छे से, पतली लेयर फैला के, जिससे कि उसमें जो भी बैक्टीरिया हो या फिर फंगस हो, नीमीटोड की समस्या, वो सारी उससे धूप से स्टरलाइज होकर ख़त्म हो जाए। दो दिन बाद हमारी मिट्टी को हम ले लेंगे और इसमें हम मिलाएंगे, दो गमले के लिए हम बना रहे हैं तो इसमें हम मिलाएंगे करीब तीन किलो के आसपास काउडंग कंपोस्ट। बहुत ज़्यादा कंपोस्ट हमें नहीं मिलानी है क्योंकि ऑलरेडी यूज्ड मिट्टी है, इसमें हमने कंपोस्टिंग काफ़ी अच्छी मात्रा में करी होती है। तो मिट्टी को बूस्ट करना है, रिचार्ज करना है, इसलिए हमने इसमें कंपोस्टिंग करनी है। तो तीन किलो के आसपास मैंने इसमें मिलाई है काउडंग कंपोस्ट। आप इसमें Vermi compost या लीफ मोल्ड कंपोस्ट कुछ भी मिला सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसमें हम मिलाएंगे बोन मील, करीब आधा किलो के आसपास हमने बोन मील मिलाई है। बोन मील के बाद Sarso Khali 300 से 400 ग्राम के आसपास। Sarso Khali के बाद हम मिलाएंगे इसमें राख, फंगस अटैक से बचाने के लिए अपनी Plants को। और राख के बाद नीम खली, और नीम खली के साथ हम मिलाएंगे इसमें Humic acid, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी Humic acid है क्योंकि पौधों की रूट सिस्टम को बहुत ही मजबूत करता है, उनको जो है बेनिफिशियल है, तो Humic acid ज़रूर मिलाएं। और उसके बाद हम मिलाएंगे इसमें रॉक फॉस्फेट। और इन सब चीज़ों को मिलाने के बाद अच्छे से मिट्टी में मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। तो हमारी मिट्टी पूरी तरह से तैयार हो गई। आप इसे डायरेक्ट गमलों में भी भर सकते हैं या फिर इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं बाद में यूज करने के लिए। तो दोस्तों जानकारी पसंद आई हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को शेयर सब्सक्राइब कर दें।
वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर कोई भी सवाल हो, कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।